जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे और एग्जाम की तैयारी में जुटे होंगे। दोस्तों आप सभी लोगों का हम अपने इस YouTube channel Yogendra sir jamuna में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आप लोगों के लिए CTET 2024 का बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का फर्स्ट लेक्चर लेकर उपस्थित हुआ हूं, जो vikas ki avdharna एवं इसका अधिगम से संबंध है। आज हम इसके बारे में बात करेंगे, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे कि vikas ki avdharna यानी कि कॉन्सेप्ट ऑफ डेवलपमेंट। उसके बाद हम देखेंगे कि बाल विकास के अध्ययन में प्रायः निम्नलिखित बातों को शामिल किया जाता है। इसके अलावा हम और चीज़ देखेंगे, इसमें विकास के अभिलक्षण देखेंगे, ठीक है। और इसके बाद हम वृद्धि एवं विकास में अंतर भी देखेंगे तथा मानव विकास की अवस्थाएं देखेंगे कि कितनी अवस्थाएं होती हैं। उसके अलावा हम अधिमा, अधिगम को जो है यानी कि लर्निंग को अच्छे से देखेंगे, उसकी परिभाषा को देखेंगे। उसके अलावा जो है तो हम इस वीडियो में कवर करेंगे बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाएं एवं उनका अधिगम से संबंध तथा विकास के विभिन्न आयाम व अधिगम से उनका जो है तो अधिगम से संबंध देखेंगे। तो इस हिसाब से दोस्तों यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि 2024 CTET एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आते हैं अपने मेन टॉपिक पर। हमारा टॉपिक है कि vikas ki avdharna। इसके बारे में जो है तो देखना है कि अवधारणा क्या कहती है, विकास की जो अवधारणा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम अवधारणा की बात करें तो अवधारणा का मतलब होता है दोस्तों विचार। क्या होता है? इसका मतलब होता है विचार, ठीक है। मतलब जो है तो लोगों के मन में क्या-क्या विचार हैं वही होती है अवधारणा। और विकास का मतलब होता है ये विकास हमें कभी दिखता नहीं है, ठीक है। ये माइंड है, किसी का दिमाग है। जब वो दिमाग लगाकर कोई चीज़ का आविष्कार कर देगा, किसी चीज़ का जो है तो विस्तार कर देगा, कोई चीज़ बना देगा, वही हो जाएगा उसका विकास। तो vikas ki avdharna, ठीक है। इसमें हम देखेंगे कि विकास की प्रक्रिया जो है, ठीक है, जो विकास होता है उसकी जो प्रक्रिया है, मतलब जो है तो विकास करने की जो भी क्रियाएं हैं, ठीक है, वह है अविरल, क्रमिक तथा सतत प्रक्रिया होती है। सतत यानी लगातार चलती रहती है। विकास की जो प्रक्रिया है वो लगातार चलती रहती है और क्रम से चलती रहती है, ठीक है।
उसके बाद हम इसी में देखेंगे कि विकास की प्रक्रिया में बालक का जो शारीरिक मतलब विकास की प्रक्रिया में हम देखेंगे कि बालक का शारीरिक विकास, क्रियात्मक विकास मतलब उसके जो कार्य करने के जो तरीके हैं उनमें कुछ बदलाव आ रहा है, कुछ सुधार आ रहा है। उसके अलावा हम देखेंगे संज्ञानात्मक मतलब उसका जो स्वयं का जो ज्ञान है, ज्ञान में क्या वृद्धि हो रही है, ठीक है, मतलब ज्ञान कुछ क्या वो सीख करके कोई और नया कार्य कर रहा है। उसके बाद जो है तो उसकी भाषा का विकास हुआ कि नहीं हुआ। संवेगात्मक देखेंगे, संवेगात्मक का मतलब होता है चाल की गति, संवेगात्मक का मतलब होता है चाल की गति से है। एवं सामाजिक विकास, सामाजिक का मतलब होता है समाज और विकास का मतलब होता है उसका जो है तो विस्तार हो जाना ही जो है तो क्या है, विकास है, ठीक है। और विकास की प्रक्रिया के अंतर्गत हम उनकी रुचियों को, आदतों को और उनके देखने का जो तरीका है, नज़रिया है, उसको, जीवन के मूल्यों को, स्वभाव और व्यक्तित्व तथा व्यवहार इत्यादि को भी शामिल किया जाता है। ये सब विकास की प्रक्रिया ही है कि उसकी आदतें बदलती रहती हैं, उसका स्वभाव में परिवर्तन आता रहता है, व्यक्तित्व में, व्यवहार में परिवर्तन आता रहता है, तो ये सब विकास की ही प्रक्रिया है, ठीक है। उसके बाद भी बाल विकास का तात्पर्य होता है कि बालक के विकास की प्रक्रिया, ठीक है, बालक के जो विकास की जो प्रक्रिया है वही है क्या, बाल विकास। बालक के विकास की प्रक्रिया उसके जन्म से पूर्व गर्भ में ही प्रारंभ हो जाती है। जब से बालक अपने माँ के पेट में आता है तभी से जो है तो उसका विकास होना शुरू हो जाता है, ठीक है। विकास की प्रक्रिया, विकास की इस प्रक्रिया में वह गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था व प्रौढ़ावस्था। गर्भावस्था यानी कि जब वह माँ के पेट में होता है, शैशवावस्था जब वह जन्म ले लेता है, बाल्यावस्था जब वह छोटा होता है और किशोरावस्था जब वह जवान होता है और प्रौढ़ावस्था जब वह बूढ़ा होता है, ठीक है। तो कई अवस्थाओं से गुजरते हुए परिपक्वता की स्थिति को जो है तो क्या करता है, वो प्राप्त करता है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं, देखेंगे बाल विकास के अध्ययन में प्रायः निम्नलिखित बातों को शामिल किया जाता है, ठीक है। बाल विकास का जो अध्ययन है उसमें हम किन किन चीज़ों का जो है तो अध्ययन करेंगे, किन किन बातों को शामिल किया जाता है बाल विकास के अध्ययन में, वो चीज़ देखेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जन्म लेने से पूर्व एवं जन्म लेने के बाद परिपक्व होने तक, मतलब वह पूर्ण रूप से जो है तो आत्मनिर्भर होने तक, परिपक्व यानी कि आत्मनिर्भर हो जाना, आत्मनिर्भर होने तक बालक में किस प्रकार के परिवर्तन होते हैं, बालक में होने वाले परिवर्तनों का विशेष आयु के साथ क्या संबंध होता है, ये सारी चीज हम बाल विकास के अध्ययन में जो है तो देखेंगे, ठीक है।
आयु के साथ होने वाले परिवर्तनों का क्या स्वरूप होता है, बालक में होने वाले उपरोक्त परिवर्तनों के लिए कौन-कौन से कारण जिम्मेदार हैं, ये सब जो है तो बाल विकास के अध्ययन में जो है शामिल है। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या बालक में समय-समय पर होने वाले जो परिवर्तन हैं उसके व्यवहार में किस, उसके जो व्यवहार हैं तो मतलब जो परिवर्तन होते हैं वे उसके व्यवहार को, किसके, बालक के व्यवहार को कैसे प्रभावित करते हैं। अब प्रभावित के मतलब ये होता है कि उसको लाभ भी पहुंचाते हैं, हानि भी पहुंचाते हैं और उसका कुछ निष्कर्ष भी निकलता है, उसका कुछ रिजल्ट भी आता है। तभी तो प्रभाव, परिणाम और महत्व ये तीनों एक ही चीज होते हैं। ठीक है, एक दूसरे से संबंधित होते हैं ये। क्या पिछले परिवर्तनों के आधार पर बालक में भविष्य में होने वाले गुणात्मक एवं परिणामात्मक परिवर्तनों की भविष्यवाणी की जा सकती है? इन सब चीज़ों को हम जो है तो देखेंगे। ठीक है, क्या सभी बालकों में वृद्धि एवं विकास संबंधी परिवर्तन का स्वरूप एक जैसा होता है अथवा व्यक्तिगत विभिन्नता के अनुरूप इसमें अंतर होता है? बालक में पाई जाने वाली व्यक्तिगत विभिन्नताओं के लिए किस प्रकार के आनुवंशिक एवं परिवेशजन्य प्रभाव उत्तरदायी होते हैं? एवं इसी में हम देखेंगे कि बालक में गर्भ में आने के बाद निरंतर प्रगति होती है, मतलब उसका विकास, प्रगति यानी कि विकास होता है गर्भ में आने के बाद से। इस विकास के विभिन्न आयु तथा अवस्था में क्या स्वरूप होगा, ठीक है, और बालक की रुचियों में, आदतों में, ठीक है, जीवन मूल्यों में, स्वभाव में, सभी में जो है तो हमें परिवर्तन दिखाई देंगे और देते रहते हैं। उनके विभिन्न आयु वर्ग तथा अवस्था विशेष में क्या स्वरूप होता है, इस परिवर्तन की प्रक्रिया की क्या प्रकृति है, ठीक है, ये सारी चीज हम इसके अंतर्गत अध्ययन करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं कि विकास के अभिलक्षण, ठीक है, ये क्या होते हैं। तो विकास एक जीवन पर्यंत प्रक्रिया है, मतलब विकास, वृद्धि एक निश्चित अवधि तक होती है, उसके बाद वो रुक जाती है। कोई पेड़ है वो एक निश्चित अवधि तक बढ़ता है, उसके बाद उसकी जो बाढ़ है वो घटती नहीं है, लेकिन किसी निश्चित एज पर जाकर वो रुक जाती है। बस उसी प्रकार से किसी व्यक्ति को आप देखेंगे वो 20 से 25 साल, 25 ईयर की ए, साल की उम्र तक वो जो है तो क्या होता है, वो उसका जो हाइट है वो बढ़ता है और 25 साल के बाद उसकी हाइट वहीं पे स्टॉप लग जाती है। ठीक है, तो वो क्या है, वो है वृद्धि। लेकिन अगर हम विकास की बात करें तो हमने अभी बताया ही है कि जब से बालक माँ के पेट में आता है और जब तक वो जीता है, पूरा जीवन पर्यंत जब तक वो जीवन जीता है तब तक उसमें जो है तो वह कोई ना कोई चीज़ सीखता रहता है। ठीक है, तो विकास क्या है? जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जो गर्भधारण के समय से लेकर मृत्यु पर्यंत तक चलती रहती है। क्योंकि मानव जब से माँ के पेट में आता है, जब से लेकर और जब तक वो जीवित होता है तब तक वो कोई ना कोई चीज़ सीखता ही रहता है। ठीक है, विकासात्मक परिवर्तन प्रायः व्यवस्थापरक, प्रत्यात्मक और नियमित होते हैं। सामान्य से विशिष्ट और सरल से जटिल की ओर एकीकृत से क्रियात्मक स्तरों की ओर अग्रसर होने के दौरान प्रायः एक पैटर्न के अनुसार करते हैं। ठीक है, विकास की प्रक्रिया सतत के साथ साथ विच्छिन्न अर्थात दोनों प्रकार से हो सकती है। जो विकास की प्रक्रिया है वो साथ साथ हो सकती है, अलग अलग भी हो सकती है। कुछ परिवर्तन तेजी से होते हैं और कुछ जो है तो धीरे धीरे होते हैं और कुछ इतना स्पष्ट रूप से होते हैं कि वो दिखाई देते हैं। जैसे बालक में आप देखेंगे उसका पहला दांत निकलना, जबकि कुछ परिवर्तनों को दिन प्रतिदिन की क्रियाओं में आसानी से देख पाना संभव नहीं होता है। ठीक है, पहला दांत जो निकलता है, ठीक है, और जब कि, जैसे कि जो है तो ये स्पष्ट रूप से दिखाई देता है जब पहला दांत निकलता है, जबकि कुछ परिवर्तनों को दिन प्रतिदिन क्रियाओं में आसानी से देख पाना संभव नहीं होता है। ठीक है, जैसे व्याकरण को समझना, उसे आसानी से नहीं समझा जा सकता। ठीक है, लेकिन बालक में जब नए दांत आते हैं उसे आसानी से समझ सकते हैं, देख सकते हैं। विकासात्मक परिवर्तन की दर गति उल्लेखनीय व्यक्तिगत अंतर हो सकते हैं। यह अंतर आनुवंशिक घटकों परि, परिवेशीय प्रभावों के कारण हो सकते हैं। कुछ बच्चे अपनी आयु की तुलना में अत्यधिक पूर्व चेतन हो सकते हैं, जबकि कुछ बच्चों में विकास की जो गति है वो बहुत धीमी होती है और कुछ बच्चे में विकास की गति बहुत तेजी तेज होती है। कोई कोई बच्चा किसी भी चीज़ को एक बार समझाने से समझ जाता है और कोई कोई बच्चा ऐसा होता है कि जिसको दस बार कोई चीज़ को समझाओ फिर भी वो नहीं समझ पाता है। ठीक है, तो यही है जो है तो उसमें विकास। ठीक है, उदाहरण के लिए यद्यपि एक औसत बच्चा तीन शब्दों में वाक्य तीन वर्ष की आयु में बोलना शुरू कर देता है, परंतु कुछ ऐसे बच्चे भी हो सकते हैं जो दो वर्ष के होने से बहुत पहले ही ऐसी योग्यता प्राप्त कर लेते हैं। मतलब तीन साल के नहीं होते हैं, दो साल के ए, मतलब तीन वर्ष की आयु में कुछ लोग बोलना शुरू करते हैं, कुछ दो ही वर्ष में बोलना शुरू कर देते हैं। कुछ ऐसे भी होते हैं जो चार वर्ष ले लेते हैं बोलने में, तब भी पूरा वाक्य बोलने में सक्षम नहीं हो पाते, मतलब पूरा तरह से नहीं बोल पाते। ठीक है, इसके अलावा कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो अपनी आयु की उच्चतम सीमा से ऊपर जाकर ही बोलने में सक्षम हो पाते हैं। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं वृद्धि एवं विकास में अंतर। वृद्धि क्या होता है, विकास क्या होता है, अभी हमने बताया ही है कि वृद्धि हमें दिखती है, यानी वृद्धि का मतलब होता है बढ़ना, वो हमें दिखता है कि कितना वो बढ़ गया। लेकिन विकास जो है वो हमें नहीं दिखता है। वो जो है तो किसी भी इंसान का दिमाग है, वो अपने दिमाग से किसी भी चीज़ का निर्माण कर देता है, वही उसका विकास है। ठीक है, अगर उसके पास दिमाग नहीं होगा, अगर वो जो है तो किसी चीज़ का निर्माण नहीं कर पाएगा तो उसका विकास नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं वृद्धि एवं विकास का प्रयोग लोग पर्यायवाची के रूप में करते हैं। अवधारणात्मक रूप से देखा जाए तो इन दोनों में अंतर है। ठीक है, लोग समझते हैं कि अंतर नहीं है बट अंतर है। ठीक है, यहाँ पे हम देख लेते हैं, जैसे अगर हम वृद्धि की बात करें तो वृद्धि शब्द का प्रयोग परिणात्मक परिवर्तनों जैसे बच्चे के बड़े होने के साथ उसके आकार, लंबाई, ऊंचाई आदि के लिए होता है, यही होती है वृद्धि। ठीक है, उसकी हाथ पैर देखेंगे आप, पहले छोटे होते हैं फिर धीरे धीरे वो बड़े हो जाते हैं। ठीक है, तो ये वृद्धि है। ठीक है, और वृद्धि विकास की प्रक्रिया का एक चरण होता है। वो क्या है, विकास की प्रक्रिया का एक चरण है। वो बढ़ रहा है वह भी विकास है, लेकिन वो एक ही चरण है बढ़ने का। ठीक है, इसका क्षेत्र सीमित होता है वृद्धि का, जबकि विकास का क्षेत्र असीमित होता है, वो जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत तक सीखता है। वृद्धि की क्रिया आजीवन नहीं होती है, यह जो है तो एक निश्चित समय अवधि में रुक जाती है। जो बाढ़ होती है किसी भी चीज़ की, वो एक निश्चित एज तक बढ़ता है और उसके बाद वहीं पे स्टॉप लग जाता है। बालक के परिपक्व होने के साथ ही यह रुक जाती है। जब बालक समझदार हो जाता है, ठीक है, तो उसकी जो बढ़ने की जो ऊंचाई उसकी बढ़ रही होती थी वो जो है तो वहीं पे स्टॉप लग जाती है। जब वो अच्छी तरीके से आत्मनिर्भर हो जाता है, परिपक्व हो जाता है, समझदार हो जाता है, तब बालक की शारीरिक वृद्धि हो रही है, इसका अर्थ यह नहीं हो सकता कि उसमें विकास भी हो रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो कोई भी व्यक्ति है वो बाढ़ तो गया है पाँच फीट सात फीट का, लेकिन अगर उसके पास दिमाग नहीं है, वो कोई चीज़ को पढ़ नहीं पा रहा है, कोई चीज़ का निर्माण नहीं कर पा रहा है, तो वो उसमें विकास नहीं है, वो विकास नहीं है, वो केवल वृद्धि है, वो बढ़ा बस है, उसमें विकास नहीं है कुछ भी। ठीक है, क्योंकि वो कुछ कर ही नहीं पा रहा है। ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे विकास को। विकास शब्द का प्रयोग परिमाणात्मक परिवर्तनों के साथ साथ व्यवहारिक कार्यक्षमता, व्यवहार में सुधार इत्यादि के लिए भी होता है। ठीक है, दूसरा देखेंगे विकास ही में, विकास अपने आ, आप में एक विस्तृत अर्थ रखता है, वृद्धि इसका एक भाग होता है और विकास एक सतत प्रक्रिया है, मतलब सतत यानी लगातार। ठीक है, विकास जो है तो लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। बालक के परिपक्व होने के बाद भी यह चलती रहती है। बालक कितना भी ज़्यादा समझदार हो जाए फिर भी उनमें जो है तो सोचने समझने की शक्ति का विकास होता रहता है। ठीक है, बालक में विकास के लिए भी वृद्धि आवश्यक नहीं है, ठीक है। उसके लिए जो है तो वृद्धि जरूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति छः फीट का है तो वो आईएएस बन गया है, मतलब उसमें दिमाग आ गई है, ऐसा नहीं है। कोई व्यक्ति जो है तो तीन फीट का, चार फीट का होता है, वो भी आईएएस बनता है, ठीक है। तो बड़े या छोटे में कोई फर्क नहीं है, विकास जो है तो आ, किसी का भी हो सकता है, ठीक है। उसमें एज का और उसके हाइट का कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे विकास की अवस्थाएं, मतलब विकास कब कब होता है, उनके बुद्धि का जो विकास है वो कब कब होता है, कब कब उसके सोच में परिवर्तन होता है इंसानों के, वो देखेंगे। मानव विकास एक सतत प्रक्रिया है, मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। शारीरिक विकास तो एक सीमा के बाद रुक जाता है, शरीर का जो विकास है वो एक सीमा के बाद रुक जाता है। जैसे वो 25 ईयर का अगर हो गया है तो 25 साल में उसकी जो हाइट है उसमें स्टॉप लग जाता है, उसके बाद वो नहीं बढ़ता है उतने से ज़्यादा। किंतु मानव शारीरिक क्रियाओं में उसका विकास निरंतर होता रहता है। मानव शारीरिक क्रियाओं के अंतर्गत मानसिक, भाषाई, संवेगात्मक, सामाजिक, चित्रित विकास आते ही इनका जो विकास में विभिन्न आयु स्तरों में विभिन्न भिन्न प्रकार से होता है, ठीक है। इनका जो मानव शारीरिक क्रियाओं के अंतर्गत इनका जो मानसिक विकास, भाषाई, संवेगात्मक, सामाजिक और चारित्रिक विकास ये होता रहता है, ठीक है, और भिन्न भिन्न प्रकार से होता है। विभिन्न आयु स्तरों को मानव विकास की अवस्थाएं कहते हैं, ठीक है। आयु का जो स्तर होता है, जैसे कि जो बाल अवस्था है, जैसे कि पहले गर्भावस्था है, फिर उसके बाद जो है तो शैशवावस्था है, फिर बाल्यावस्था है, फिर जो है तो युवावस्था है, फिर है प्रौढ़ावस्था। तो इन अवस्थाओं के अनुसार मानव विकास की अवस्थाएं इन्हीं को जो है तो जो आयु के ये स्तर होते हैं इन्हीं को जो है तो मानव की अवस्थाएं कहते हैं। भारतीय पानीसियों ने मानव विकास की अवस्थाओं को सात कालों में विभाजित किया है, ठीक है। वो इस प्रकार से हैं, जैसे गर्भावस्था यानी कि गर्भाधान से जन्म तक, जब तक वो जो है तो माँ के पेट से बाहर नहीं आ जाता, वह जो समय होता है वह गर्भावस्था का समय होता है। लेकिन कोई भी बालक जब अपने माँ के पेट से बाहर निकल आता है और पाँच साल का हो जाता है, जब वो माँ के पेट से आता है और पाँच साल का जीवन जी जीता है, उस दौरान उस अवधि को शैशवावस्था नाम दिया गया है। और पाँच साल से बारह साल का जब वो होगा उसे बाल्यावस्था नाम दिया जाएगा, ठीक है। और बारह से अठारह साल के बीच का है तो उसको किशोरावस्था, और अठारह से पच्चीस के बीच के है तो युवावस्था, और पच्चीस से पचपन है तो प्रौढ़ावस्था, पचपन वर्ष से अधिक आयु का है तो वह वृद्धावस्था कहलाएगी।
इस समय अधिकतर विद्वान मानव विकास का अध्ययन निम्नलिखित चार अवस्थाओं को ही मानते हैं। हमने तो बहुत सारी अवस्थाएं बताई हैं, लेकिन जो विद्वान हैं वो केवल चार अवस्थाएं मानते हैं। जैसे पहला है शैशवावस्था, दूसरा है बाल्यावस्था, तीसरा है किशोरावस्था और चौथा है वयस्क अवस्था। तो शैशवावस्था जब वो जन्म हो जाता है बालक का और वह छः वर्ष का होता है, तो जो वो छः वर्ष का जीवन जिया है ना, वही शैशवावस्था वाला जीवन कहलाएगा। और छः से बारह वर्ष के बीच अगर जो जीवन जी रहा होता है कोई भी व्यक्ति, वह बाल्यावस्था। और बारह से अठारह के बीच का जो समय होता है किसी भी बालक का, वो है किशोरावस्था। और अठारह वर्ष से अधिक हो जाए यानी मृत्यु तक, अठारह वर्ष से मृत्यु तक के बीच का जो समय है उसको वयस वयस्कावस्था के नाम से जाना जाता है। शिक्षा की दृष्टि से प्रथम तीन अवस्थाएं महत्वपूर्ण हैं, ये वाली और ये और ये, ठीक है, मतलब शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था। इन्हीं में शिक्षा प्राप्त की जा सकती है। इनके बाद फिर शिक्षा प्राप्त करना आसान नहीं होता है। इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान में इन्हीं तीन अवस्थाओं में होने वाले विकास का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अब देख लेते हैं अधिगम। अधिगम क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों सीखना, लर्निंग यानी कि सीखना, ठीक है। अधिगम का अर्थ है सीखना। अधिगम एक प्रक्रिया है, ठीक है। सीखना क्या है? एक प्रक्रिया है, क्योंकि वो दिन प्रतिदिन सीखता रहता है। आज कुछ और सीखा है, कल कुछ और सीखेगा, परसों कुछ और सीखेगा, ठीक है। तो अधिगम क्या है? एक प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती है। जीवन पर्यंत यानी कि पूरे जीवन तक चलती रहती है। जब तक वो व्यक्ति जो है तो मृत्यु को प्राप्त नहीं कर पाता, तब तक वो जो है तो अधिगम की जो प्रक्रिया है यानी सीखने की जो प्रक्रिया है वो चलती रहती है मृत्यु पर्यंत तक, ठीक है। जिसके द्वारा हम कुछ भी ज्ञान अर्जित करते हैं या जिसके द्वारा हमारे व्यवहार में कोई परिवर्तन होता दिखाई देता है, वही तो है सीखना, वही तो है अधिगम। जन्म के तुरंत बाद से ही व्यक्ति सीखना प्रारंभ कर देता है। अधिगम व्यक्तित्व के सर्वांगीण यानी कि पूरा विकास, सर्वांगीण विकास यानी कि पूरी तरह से विकास में सहायक होता है। कौन? व्यक्तित्व। अधिगम व्यक्तित्व के जो है तो सर्वांगीण विकास में, व्यक्तित्व यानी स्वयं के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देता है जो ये अधिगम है, ठीक है। यानी कि जो सीखना है, सीखना वाला जो शब्द है यानी कि अधिगम, वह व्यक्तित्व के सब पूरा विकास करने में, व्यक्ति का पूरी तरह से विकास करने में महत्वपूर्ण योगदान देता है, ठीक है। इसके बिना उसके जो है तो जीवन के विकास की कल्पना नहीं की जा सकती। जो व्यक्ति देखते हैं आज पढ़ा लिखा कम होता है, उसमें जो है तो विकास नहीं होता है उतना, तो उसको अपना जीवन बिताना बहुत ही कठिन हो जाता है, ठीक है।
क्योंकि उसको मेहनत मजदूरी वाला काम करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में उसको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कष्ट झेलने पड़ते हैं जीवन को व्यतीत करते समय, ठीक है। अधिगम के बाद व्यक्ति स्वयं और दुनिया को समझने के योग्य हो जाता है। मतलब सीखने के बाद कोई चीज़ को वो सीख लेता है जब, तो सीखने के बाद वह जो है तो अपने आप को भी और पूरी संसार को भी समझने के लायक हो जाता है। रटकर विषय वस्तु को याद करने को अधिगम नहीं कहा जा सकता। कोई भी व्यक्ति जो केवल किताब को पढ़ करके रट करता, रटता है, पढ़ता है, केवल रटता है, रटने वाला जो रटतम ज्ञान होता है, रटने वाला जो ज्ञान होता है वो अधिगम नहीं है, वो सीख नहीं है, ठीक है। लेकिन जो व्यक्ति केवल पढ़ करके उसको समझ करके कोई भी चीज़ को आगे करता है वही जो है तो सीख है, वही जो है तो अधिगम है। यदि छात्र किसी विषय वस्तु के ज्ञान के आधार पर कुछ परिवर्तन करने एवं उत्पादन करने अर्थात ज्ञान का व्यवहारिक प्रयोग करने में सक्षम हो गया है, तभी उसके सीखने की प्रक्रिया को अधिगम के अंतर्गत रखा जा सकता है। सार्थक अधिगम ठोस चीजों, मानसिक उद्योगों प्रस्तुत करने व उनमें बदलाव लाने की उत्पादक प्रक्रिया ना की जानकारी इकट्ठा कर उसे रटने की प्रक्रिया है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि जो अधिगम है यानी कि जो सीखना है वो रट करके रटना, कोई भी व्यक्ति किसी भी चीज़ को अगर रटता है तो वो अधिगम नहीं है, वो सीख नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर उसको समझ करके और अपने लैंग्वेज में, अपनी भाषा में अगर उसको दोहराता है, वही है जो है तो अधिगम, ठीक है, वही है जो है तो सीख या सीखना। उसकी परिभाषा देख लेते हैं अधिगम की। गेट्स जो है तो एक जो है तो समाजशास्त्री हैं, इन्होंने कहा है कि अनुभव द्वारा व्यवहार में रूपांतरण लाना ही अधिगम है, ठीक है। अनुभव के द्वारा हमको अगर अनुभव है किसी काम को करने का, हमारे पास अगर अनुभव है तो उस अनुभव के आधार पर हम अपने व्यवहार में परिवर्तन ला दें, वही अधिगम कहलाता है। वहीं ई ए पील कहते हैं कि अधिगम व्यक्ति में एक परिवर्तन है, ठीक है। अगर उसमें अधिगम नहीं है, उसमें अगर सीख नहीं है तो उसमें परिवर्तन नहीं होगा, इनका कहना है। जबकि ऐसा कुछ नहीं है, चाहे व्यक्ति सीखे चाहे ना सीखे, उसके जीवन में परिवर्तन उतार चढ़ाव तो होते ही रहते हैं, ठीक है, जो उसके वातावरण के परिवर्तनों के अनुसार होता है। क्रो एवं क्रो के अनुसार सीखना आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का आर्जन है। आर्जन का मतलब है अपने ओर जो है तो ग्रहण कर लेना ही अर्जन है। इनमें से कार्यों को करने नवीन तरीके सम्मिलित हैं, मतलब नए नए तरीके, हर दिन नया नया तरीका, कोई भी काम करने का जो तरीका उसमें हर दिन नया नया तरीका अपनाना ही अधिगम है, ठीक है। वही पुराना चीज पुराने तरीके अपनाना अधिगम नहीं है, नए नए तरीके अपनाते रहना चाहिए, वही है अधिगम, वही है सीख। इसकी शुरुआत व्यक्ति द्वारा किसी भी बाधा को दूर करने अथवा नवीन परिस्थितियों में अपने समायोजन को लेकर होती है। इसके माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन होता होता रहता है। ठीक है, नया नया अगर हम कोई चीज़ को नया नया तरीका अपनाएंगे तो हमारे व्यवहार में भी परिवर्तन देखने को मिलेगा। ठीक है, यह व्यक्ति को अपने अभिप्राय लक्ष्य को पाने में समर्थ बनाता है। ठीक है, अगर व्यक्ति में सीख नहीं होगी तो उसके जो लक्ष्य हैं वो पूरे नहीं होंगे। ठीक है, इसीलिए सीखना बहुत ज़रूरी है। सभी बच्चे स्वभाव से ही सीखने के लिए प्रेरित रहते हैं, उनमें सीखने की क्षमता होती है। बच्चे मानसिक रूप से तैयार हों उससे पहले उन्हें पढ़ा देना बाद की अवस्थाओं में उन्हें सिखाने की प्रवृत्ति को प्रभावित करता है। उन्हें बहुत से तथ्य याद तो रह सकते हैं, लेकिन संभव यह है कि ना तो उन्हें समझ पाएँ और ना ही उन्हें अपने आसपास की दुनिया से जोड़ पाएँ। ठीक है, स्कूल के भीतर बाहर दोनों जगह पर सीखने की प्रक्रिया चलती रहती है। बच्चे स्कूल के अंदर तो टीचर सिखाते ही हैं, ठीक है, मतलब जो है तो अच्छे मैनर्स, बैड मैनर्स, मतलब सारी चीज़ जो है तो स्कूल के अंदर सिखाते हैं और स्कूल के बाहर भी वो सीखते रहते हैं। इन दोनों ही जगहों में संबंध रहे तो सीखने की प्रक्रिया पूरी होती है। ठीक है, सीखना किसी की मध्यता उसके बिना भी हो सकता है। ठीक है, मतलब कोई भी ना हो व्यक्ति तब भी वो सीख सकता है। प्रत्यक्ष रूप से सीखने से सामाजिक संदर्भ व संघवाद, विशेषकर अधिक सक्षमता सक्षम लोगों से संवाद विद्यार्थियों एवं स्वयं के उच्चोच्च संज्ञानात्मक स्तर पर कार्य करने का मौका देते हैं। ठीक है, सीखने की एक उचित गति होनी चाहिए। ठीक है, ताकि विद्यार्थी अवधारणाओं को रट कर परीक्षा के बाद सीखें, सीखे हुए को भूल ना जाएं, बल्कि उसे समझ समझ सकें, आत्मसात कर सकें। साथ ही सीखने में विविधता व चुनौतियां होनी चाहिए ताकि बच्चों को रोचक लगे, रोचक यानी अच्छी लगे, उन्हें व्यस्त रखें। ऊब महसूस होना इस बात का संकेत है कि उस कार्य को बच्चा अब यांत्रिक रूप से दोहरा रहा है और उसका संज्ञानात्मक मूल्य खत्म हो गया है। ठीक है, मतलब उसमें समझ नहीं है तभी तो वो उसी चीज़ को बार बार दोहरा रहा है। ठीक है, उसके बाद हमारा अगला टॉपिक है इसी में बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाएं एवं उनका अधिगम से संबंध। ठीक है, तो शैशवावस्था और इसके दौरान अधिगम, शैशवावस्था व उस समय सीख। जब वो शैशवावस्था यानी कि जब वो जन्म लेता है और पाँच साल की आयु तक, एक वर्ष से पाँच वर्ष के आयु के बीच का वो होता है, उस समय उसमें सीख देखना है, ठीक है। तो जन्म से छः वर्ष तक की अवस्था को शैशवावस्था कहा जाता है। इसमें जन्म से तीन वर्ष तक के बच्चों का शारीरिक एवं मानसिक विकास तेजी से होता है। इस समय बच्चे जो है तो नकलची होते हैं, वो नकल करते हैं, ठीक है। दूसरा, शैशवावस्था में अनुकरण एवं दोहराने की जो है तो तीव्र प्रक्रिया पाई जाती है। वो अपने घर में बड़ों को जो भी करते हुए देखते हैं वही चीज़ वो करते हैं। इसी काल में बच्चों का समाजीकरण भी प्रारंभ होता है। समाजीकरण यानी कि समाज का विस्तार। समाज किसी भी शब्द में दोस्तों अगर करण लग जाता है तो वह उसके विकास से है, जैसे शहरीकरण, ठीक है, और भूमंडलीकरण, ठीक है, बस उसी प्रकार से जो है तो समाजीकरण, समाज में रहना, समाज में जो है तो लोगों का प्यार पाना और समाज में लोगों का व्यवहार करना, ये सारा चीज़ सीखना प्रारंभ कर देते हैं बच्चे। इस काल में जिज्ञासा की तीव्र प्रवृत्ति बच्चों में पाई जाती है, मतलब उसमें जिज्ञासा होती है, कोई भी चीज़ जानने के लिए वो उत्सुक होते हैं, उतावले होते हैं, ठीक है। अगला है, मनोवैज्ञानिकों की दृष्टि से यह काल भविष्य सीखने की सर्वोत्तम अवस्था है, मतलब यह जो समय होता है उनका भविष्य जो है तो निर्धारित कर देता है, ठीक है। यह काल शिक्षा की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। इस समय जो भी बच्चे को, बालक को कोई भी चीज़ जो भी कुछ बताई जाएगी, पढ़ाई जाएगी, सिखाई जाएगी, उसको अच्छी तरीके से जो है तो ऑब्जर्व कर सकता है, ठीक है, ग्रहण कर सकता है। उसके बाद हमारा अगला टॉपिक है कि बाल्यावस्था एवं इसके दौरान अधिगम। बाल्यावस्था के समय उसमें क्या सीख आती है। अभी हमने जो है तो शैशवावस्था के समय बता दिया कि क्या क्या सीख आती है उनमें, ठीक है। मतलब उन बच्चे नकलची होते हैं, इस समय नकल करते हैं, ठीक है, जो आ, आ, अपने से बड़े जो लोग करते हैं वही काम वो भी करते हैं, करना सीख जाते हैं। समाजीकरण होता है उनका शैशवावस्था में। बाल्यावस्था में क्या होता है, छः से बारह वर्ष की आयु को बाल्यावस्था में रखा गया है। बाल्यावस्था के प्रथम चरण छः से नौ वर्ष के बालकों के बीच में लंबाई और भार दोनों बढ़ते हैं। जो बाल्यावस्था होता है उसका लंबाई भी बढ़ती है और उनका जो है तो भार यानी वजन भी बढ़ता है और लंबाई दोनों चीज़ बढ़ता है छः से नौ वर्ष के बीच के जो बालक होते हैं। इस काल में बच्चों में चिंता नहीं होती है, तर्क शक्तियों का विकास होता है, चिंतन का मतलब सोच विचार का जो है तो विकास होता है। छः से नौ वर्ष के बीच के जो बालक हैं उनमें सोचने की शक्ति का विकास होता है। इस काल के बाद बच्चे पढ़ाई में रुचि लेने लगते हैं। शैशवावस्था में बच्चे जहां बहुत तीव्र गति से सीखते हैं, वहीं बाल्यावस्था में सीखने की जो गति है वो मंद हो जाती है। बचपन में मतलब जो शैशवावस्था में सबसे ज़्यादा सीखते हैं बच्चे, और जैसे ही वह बाल्यावस्था में आते हैं तो सीखने की जो गति है वो घट जाती है, किंतु उनके सीखने का जो क्षेत्र है वो शैशवावस्था की तुलना में भी बड़ा हो जाता है, क्योंकि शैशवावस्था में जो सीखने का क्षेत्र होता है केवल समाज बस होता है, उनका परिवार बस होता है, मम्मी पापा, दादा दादी, चाचा चाची, बस इतने लोगों ही होते हैं जिनको समझ पाना आसान होता है। लेकिन जब वो बाल्यावस्था में आते हैं उनको बहुत सारी चीज़ पूरे समाज को, राज्य को, जिले को समझना जरूरी होता है, इसलिए उनमें जो सोचने की शक्ति है वो धीमी हो जाती है। मनोवैज्ञानिकों की दृष्टि से इस अवस्था में बच्चों की शिक्षा के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, मतलब जो है मनोवैज्ञानिकों की दृष्टि से जो मन के मनोवैज्ञानिक कौन होते हैं, जो मन की बात को जान लेते हैं वही होते हैं मनोवैज्ञानिक। तो उनके अनुसार कहा गया है कि बाल्यावस्था के समय जो बच्चे होते हैं उनकी शिक्षा के लिए विभिन्न विधियों का प्रयोग किया जाए, तरह तरह की विधियां दी जाएं उन्हें, तब कि वो जो है तो दो चार छः विधि से जो है तो शिक्षा ग्रहण कर सकें। ठीक है, उसके बाद इसमें अगला टॉपिक है किशोरावस्था के समय अधिगम। जब वो किशोर होते हैं, मतलब जो है तो 12 से 18 वर्ष के बीच के जब वो हो जाते हैं उस समय उनमें सीख में क्या परिवर्तन होता है। जैसे 12 से 18 वर्ष के बीच का समय जो होता है वो किशोरावस्था कहलाता है। यह समय वह होता है जिसमें व्यक्ति बाल्यावस्था से जो है तो निकल करके परिपक्वता की ओर बढ़ता है, और इस अवस्था में किशोरों की जो लंबाई है और जो भार है वो दोनों में वृद्धि होती है और मांसपेशियों में भी वृद्धि होती है। और 12 से 14 वर्ष की आयु के बीच लड़कों की अपेक्षा लड़कियों की जो लंबाई है और मांसपेशियों में तेजी से वृद्धि होती है। लड़के बचपन में स्पीड से बढ़ते हैं, ठीक है, उनकी गति जल्दी बढ़, मतलब जो है लंबाई जल्दी बढ़ जाती है, लेकिन लड़कियों की कम बढ़ती है। लेकिन जब लड़कियां 12 से 14 के उम्र में होती हैं उस समय वो तेज़ी से बढ़ती हैं, और बच जो बालक होते हैं उनकी जो बढ़ने की जो गति है वो धीमी पड़ जाती है। 14 से 18 वर्ष की आयु के बीच की लड़कियों की अपेक्षा लड़कों की लंबाई एवं मांसपेशियां बढ़ती हैं। ठीक है, लड़कों की लंबाई एवं मांसपेशी तेजी से बढ़ती है। कब? 14 से 18 वर्ष। ठीक है, लेकिन 12 से 14 के बीच में लड़कियां बढ़ती हैं। ठीक है, उसके बाद हमारा अगला है कि इस काल में, ठीक है, यानी कि जो है तो इसमें, ठीक है, किशोरावस्था में किशोरावस्था में प्रजनन अंग विकसित होने लगते हैं, प्रजनन अंग, ठीक है, उनकी काम की मूल प्रवृत्ति जागृत होती है, ठीक है, मतलब जो है तो जो वास कामना वगैरह जो होती है उस काम की जो है तो मूल प्रवृत्ति जागृत होती है। इस अवस्था में किशोर किशोरियों की बुद्धि का पूर्ण विकास हो जाता है, उनमें ध्यान केंद्रित करने की क्षमता बढ़ जाती है और ध्यान रखने की भी क्षमता बढ़ जाती है, मतलब कोई भी चीज़ को वो ध्यान भी रख सकते हैं काफ़ी लंबे समय तक, उनमें स्थायित्व तो आने लगता है। इस अवस्था में मित्र बनने की प्रवृत्ति होती है, मित्रता में प्रगाढ़ता भी दौरान सामान्य सी बात है। इस तरह इस अवस्था में व्यक्ति के सामाजिक संबंधों में वृद्धि होती है। यौन समस्या इस अवस्था की सबसे बड़ी समस्या होती है। इस अवस्था में नशा या अपराध की ओर लोग उन्मुख हो जाते हैं, इसलिए इस अवस्था को जीवन के तूफान काल का भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जीवन के तूफान का काल। जो ये जो है तो युवा अवस्था जो होती है ये जीवन के तूफान का काल कहा जाता है, ठीक है। किशोरावस्था के शारीरिक बदलावों के प्रभाव किशोर जीवन के सामाजिक और मनोवैज्ञानिक पहलुओं पर पड़ता है, ठीक है। अधिकतर किशोर इन किशोर यानी कि न जो है तो जवान जवान, ठीक है, किशोर यानी कि जवान जो है तो बालक या जवान बालिका, इन दोनों परिवर्तन इन इन परिवर्तनों का सामना बिना पूर्ण ज्ञान एवं समझ के करते हैं, जो उन्हें खतरनाक स्थितियों जैसे यौन रोगों, यौन दुर्व्यवहारों या एचआईवी संक्रमण, नशीली दवाओं के सेवन आदि का जो है तो शिकार बना सकती है। इस अवस्था में उन्हें शिक्षकों, मित्रों, अभिभावकों का सही मार्गदर्शन देने की ज़रूरत होती है, ठीक है, क्योंकि बच्चे अपने मार्ग से इसी समय जो है तो भटकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला टॉपिक है इसी में कि विकास के विभिन्न आयाम, ठीक है। आयाम का मतलब होता है साधन, उनका अधिगम से संबंध, ठीक है। जैसे कि बाल विकास को वैसे तो कई आयामों में विभाजित किया जा सकता है, किंतु बाल विकास एवं बाल मनोविज्ञान के अध्ययन के दृष्टिकोण हैं, ठीक है। जैसे शारीरिक विकास, मानसिक विकास, भाषाई विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक मनोगत्यात्मक विकास, ठीक है। उसके बाद देखते हैं शारीरिक विकास एवं अधिगम। शारीरिक यानी शरीर का विकास, जो बॉडी है, बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, उसका विकास के समय जो है तो क्या सीख मिलती है। तो शारीरिक विकास के अंतर्गत बालक के शरीर के बाहरी एवं आंतरिक जो अवयव, अवयव का मतलब होता है भाग, ठीक है, तो बाहरी एवं अंदर, बाहर के भाग एवं अंदर के भाग में जो है तो विकास शामिल होता है, ठीक है, शारीरिक विकास में।
शरीर के बाहरी परिवर्तन जैसे ऊंचाई, उनकी ऊंचाई बढ़ती है, शारीरिक अनुपात में वृद्धि, ऐसे शारीरिक विकास हैं जिन्हें स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, किंतु शरीर के आंतरिक अवयवों के परिवर्तन बाहरी रूप से दिखाई नहीं पड़ते, किंतु शरीर की भीतरी इनका समुचित विकास होता रहता है। शरीर के जो है तो भीतर इनका समुचित विकास होता रहता है। शारीरिक वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया व्यक्तित्व के उचित समायोजन और विकास के मार्ग में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। प्रारंभ में शिशु अपने हर प्रकार के कार्यों के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं, लेकिन धीरे धीरे जब वह बड़े होते जाते हैं वो अपना कार्य या स्वयं आत्मनिर्भर होने लग जाते हैं। ठीक है, अपना कार्य स्वयं कर लेते हैं। शारीरिक बुद्धि एवं विकास पर बालक अनुवांशिक गुणों का प्रभाव देखा जा सकता है। अनुवांशिक यानी कि परंपरागत, जो उनके वंशज में गुण थे उन वे गुण आप बालकों में देख सकते हैं। उसकी देखभाल भी उसकी शारीरिक बुद्धि एवं विकास का प्रभाव प्रभाव पड़ता है। ठीक है, यदि बच्चों को पर्याप्त मात्रा में पोषक आहार उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं तो उसके विकास की जो गति है वो जो है तो आशा नहीं की जा सकती, उसके जो विकास की जो गति है उसकी आशा नहीं की जा सकती। ठीक है, अगर उनमें पोषण आहार उपलब्ध नहीं है तो। सभी बच्चों का स्वास्थ्य शारीरिक विकास सभी प्रकार के विकास की पहली शर्त है। इसके लिए मूल आवश्यकताएं जैसे पौष्टिक आहार, शारीरिक व्यायाम, मनोवैज्ञानिक सामाजिक जरूरतों पर ध्यान देना आवश्यक होता है। ठीक है, अगला है कि शारीरिक बुद्धि एवं विकास के बारे में शिक्षकों को पर्याप्त जानकारी देनी चाहिए। इसके आधार पर बालक के स्वास्थ्य अथवा उससे संबंधित अन्य समस्याओं से अवगत कराना चाहिए, रूबरू कराना चाहिए। बालक की बुद्धि एवं विकास के बारे में शिक्षकों को पर्याप्त जानकारी इसलिए भी रखना अनिवार्य है क्योंकि बच्चों की रुचियां, इच्छाएं, दृष्टिकोण एक तरह से उसका पूर्ण व्यवहार शारीरिक बुद्धि एवं विकास पर ही निर्भर है। बच्चों की शारीरिक बुद्धि एवं विकास सामान्य ढांचे से परिचित होती है होकर अध्यापक यह जान सकता है, परिचित होकर जो है परिचित होकर अध्यापक यह जान सकता है कि एक विशेष आयु स्तर पर बच्चों से क्या आशा की जा सकती है। ठीक है, उसके बाद है मानसिक विकास एवं अधिगम। मानसिक विकास के समय जब उनका जो है तो माइंड का जब विकास हो रहा होता है उस समय सीख संज्ञानात्मक और मानसिक विकास से तात्पर्य बालक की उन सभी मानसिक योग्यताओं और सक्षमताओं में वृद्धि एवं विकास से है जिसके कारण निरंतर बदलते हुए वातावरण में ठीक प्रकार से समायोजन करता है और विभिन्न प्रकार की समस्याओं को सुलझाने में अपनी मानसिक शक्तियों का प्रयोग पर्याप्त उपयोग करता है। कल्पना करना, स्मरण करना, कल्पना यानी विचार करना, ध्यान करना, ठीक है, निरीक्षण करना, किसी चीज़ का जांच पड़ताल करना, समस्या का समाधान करना, निर्णय लेना, आदि जो है तो ये सब मानसिक विकास के समय है। अगर उनमें मानसिक विकास नहीं है तो ये सारा चीज़ वो नहीं कर सकता है। ठीक है, जन्म के समय बालक में इस प्रकार की योग्यता का अभाव होता है, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है वैसे वैसे उसका जो मानसिक विकास है वो बढ़ता जाता है। ठीक है, इसीलिए इसको कहा गया है कि ये जो है तो मृत्यु पर्यंत तक चलता रहता है विकास। ठीक है, संज्ञानात्मक विकास के बारे में शिक्षकों को पर्याप्त जानकारी इसलिए होनी चाहिए क्योंकि इसके अभाव में बालकों की इससे संबंधित समस्याओं का समाधान नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार से उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।